श्री भक्तमाल भगवान जी के चौबीस अवतारों में बीसवें अवतार श्री धन्वंतरी अवतार की कथा। क्षीर सागर का मंथन होने पर आप अमृत कलश लेकर के प्रकट हुए। दैत्यों द्वारा छीने गए यज्ञों के भाग तथा अमृत देवताओं को आपकी ही कृपा से मिला। आपने संसार को आयुर्वेद विद्या देकर के अनंत रोगों से मुक्त किया। अमृत वितरण हो जाने पर देवराज इंद्र ने इनसे देव वैद्य का पद स्वीकार करने की प्रार्थना की। इन्होंने इंद्र की इच्छा के अनुसार अमरावती में निवास करना स्वीकार कर लिया। कुछ समय बाद पृथ्वी पर अनेक व्याधियाँ फैली। तब इंद्र की प्रार्थना से भगवान धन्वंतरी ने काशी राज दिवोदास के रूप में पृथ्वी पर अवतार धारण किया। लोक कल्याणार्थ विविध व्याधियों को नष्ट करने के लिए स्वयं भगवान विष्णु धन्वंतरी के रूप में कार्तिक कृष्ण की त्रयोदशी को प्रकट हुए थे। भगवान विष्णु के अंश से प्रकट होने से ये भी श्री हरि के समान श्याम एवं दिव्य थे। श्री भक्तमाल चौबीस अवतारों की कथा में इक्कीसवां अवतार श्री बद्रीपति अर्थात नर नारायण अवतार की कथा। दक्ष कन्या धर्म की पत्नी मूर्ति के गर्भ से भगवान नर नारायण के रूप में प्रकटे। उन्होंने आत्म तत्व का साक्षात्कार कराने वाले उस भगवत आराधन रूप कर्म का उपदेश किया, जो वास्तव में कर्म बंधन से छुड़ाने वाला और नष्कर्म स्थिति को प्राप्त कराने वाला है। उन्होंने स्वयं भी वैसे ही कर्म का अनुष्ठान किया। वे आज भी बद्रिका आश्रम में उसी कर्म का आचरण करते हुए विराजमान हैं। इंद्र ने ये आशंका करके कि ये अपने घोर तप के द्वारा मेरा पद छीनना चाहते हैं, उनका तप भ्रष्ट करने के लिए सदल बल कामदेव को भेजा। उनकी महिमा न जानने के कारण गर्भ में आकर के कामदेव वहाँ पहुँच करके अप्सरागण, वसंत, मंद सुगंध वायु और स्त्रियों के कटाक्ष रूपी बाणों से उन्हें भेदने की चेष्टा करने लगा। इंद्र की कुचाल जान करके कुछ भी विस्मय न करते हुए आदि देव नारायण ने उन भय से कांपते हुए काम आदि से हंस करके कहा, हे मदन, हे मंद मरे मारुत, हे दिवांगनाओ, डरो मत। हमारा आतिथ्य स्वीकार करो, उसे ग्रहण किए बिना ही जाकर के हमारा आश्रम सुना मत करो। अवैदायक दयालु भगवान के ऐसा कहने पर लज्जा से सिर झुकाए हुए देवगण ने करुण सर से उनकी स्तुति की। तत्पश्चात भगवान जी ने बहुत सी ऐसी रमणियाँ प्रकट की जो अद्भुत रूप और लावण्य से संपन्न और वस्त्र अलंकारों से सज्जित थी तथा भगवान जी की सेवा कर रही थी। साक्षात लक्ष्मी के समान रूपवती स्त्रियों को देख करके उनके रूप लावण्य की महिमा से कांतिहीन हुए देवगण उनके अंग की दिव्य गंध से मोहित हो गए। अब उनका गर्व चूर चूर हो गया। तब अत्यंत दीन हुए उन अनुचरों से भगवान हंस करके बोले, इनमें से किसी एक को जो तुम्हारे अनुरूप हो स्वीकार कर लो, वह स्वर्गलोक की भूषण होगी। देवगण ने जो आज्ञा कहकर के उनको प्रणाम किया और उर्वशी नामक अप्सरा को साथ लेकर के स्वर्गलोक में इंद्र के पास चले गए। जैमिनीय भारत में लिखा है, सहस्त्र कवची दैत्य ने तपस्या द्वारा सूर्य भगवान को प्रसन्न किया और वर मांगा कि मेरे शरीर में एक हज़ार कवच हो। जब कोई एक हज़ार वर्ष युद्ध करे, तब कहीं एक कवच टूट सके, पर कवच टूटते ही शत्रु मर जाए। उसी को मारने के लिए नर नारायण का अवतार हुआ था। एक भाई हज़ार वर्ष तक युद्ध करता और एक कवच तोड़ करके मृतक सा बन जाता। जब दूसरा, तब दूसरा भाई उसे मंत्र से जिला करके और स्वयं एक हज़ार वर्ष युद्ध करके दूसरा कवच तोड़ करके मृतक सा बन जाता। तब पहला भाई इनको जिलाता और स्वयं युद्ध करता। इस तरह से लड़ते लड़ते जब तक कवच रह गया, तब दैत्य भाग करके सूर्य में लीन हो गया और तब नर नारायण भगवान बद्री का आश्रम में जाकर के तप करने लगे। वही असुर द्वापर में कर्ण हुआ, जो गर्भ से ही कवच धारण करके पैदा हुआ। तब नर नारायण ने ही अर्जुन और कृष्ण को ही ही कृष्ण होकर उसे मारा। श्री भक्तमाल भगवान जी के चौबीस अवतारों में बाईसवां अवतार श्री दत्तात्रेय अवतार की कथा। महर्षि अत्रि की तपस्या से चित्रकूट में माता अनसुईया के गर्भ से भगवान दत्तात्रेय रूप में प्रकट हुए। वर देते समय भगवान जी ने कहा था कि मैंने अपने को तुम्हें दत्त दे दिया, अतः इनका दत्त नाम पड़ा।
भगवान दत्तात्रेय के चरणों की सेवा से राजा यदु तथा सहस्त्र अर्जुन आदि ने योग भोग तथा मोक्ष की भी सिद्धियाँ प्राप्त की थी। श्री भक्तमाल में भगवान जी के चौबीस अवतारों में तेईसवा अवतार श्री कपिल अवतार की कथा। महर्षि कर्दम की धर्मपत्नी देवहूति के गर्भ से बिंदु सरोवर के निकट नौ बहनों के बाद भगवान कपिल देव प्रकट हुए। इनके केश स्वर्ण के समान कपिल वर्ण के थे, इसलिए इनका नाम कपिल हुआ। इन्होंने अपनी माता को आत्मज्ञान का उपदेश दिया, जिससे वे भगवान जी के वास्तविक स्वरूप को समझकर स्वल्प समय में ही मोक्ष पद को प्राप्त कर ली। श्री कपिल देव जी माता को उपदेश दे करके उनकी अनुमति लेकर बिंदु सर से समुद्र तट पर जा विराजे, जहाँ अश्वमेध यज्ञ के अश्व को खोजते हुए राजा सगर के साठ हज़ार पुत्र भागवत अपराध रूप पाप से भस्म हो गए। आपकी कृपा से ही गंगा जी धरातल पर आई और उन सगर पुत्रों का तो उद्धार हुआ ही। आज भी जगत का कल्याण हो रहा है। आज भी गंगा सागर संगम में श्री कपिल भगवान विराजमान हैं। आपने ऋषियों को सांख्य शास्त्र का उपदेश दिया। आप सांख्य योग के आचार्य हैं। श्री भक्तमाल में भगवान जी के चौबीस अवतारों में चौबीसवां अवतार, श्री सनक आदि अवतार की कथा सृष्टि के आरंभ में श्री ब्रह्मा जी ने लोगों को रचने की इच्छा से तप किया। ब्रह्मा के खंड तप से प्रसन्न होकर के भगवान जी ने तप अर्थ वाले सन नाम से युक्त होकर के सनक, सनंदन, सनातन और सनत कुमार से अवतार ग्रहण किया। इस अवतार के द्वारा भगवान जी ने पहले कल्प के भूले हुए आत्मज्ञान को ऋषियों के प्रति यथावत उपदेश किया। इन्होंने आधिराज पृथु को भी उपदेश दिया था। सृष्टि के आरंभ में उत्पन्न होने से ये बहुकालीन है, परंतु सदा पाँच वर्ष के बालक के रूप में ही रहते हैं, जिससे माया का विकार ना उत्पन्न हो सके। ये सदा मन से अपने ब्रह्म स्वरूप में लीन रहते हैं और जीवन मुक्त हैं। इनको उत्पन्न करके ब्रह्मा जी ने जब ये आज्ञा दी कि जाकर प्रजा सृष्टि की रचना करो, तब इन्होंने प्रपंच विस्तार का अनौत्य, अनौचित्य एवं वैराग्य पूर्वक भगवत भजन का औचित्य दिखा करके ब्रह्मा जी को निरुत्तर करके वन की राह ली। आप अखंड उदारवृता ब्रह्मचारी हैं और अपने तप से समस्त लोगों का सदा कल्याण करते हैं।
श्री भक्तमाल में श्री राम जी के चरण चिन्ह। सीतापति श्री रामचंद्र जी के श्री चरणों में अंकुश, अंबर, वज्र, कमल, जव, ध्वजा, गोपद, शंख, चक्र, स्वस्तिक, जम्बूफल, कलश, अमृतकुंड, अर्धचंद्र, षटकोण, मीन, बिंदु, उधर्व रेखा, अष्टकोण, त्रिकोण, इंद्रधनुष और पुरुष विशेष। ये बाईस चिन्ह विराजते हैं। राघवेंद्र सरकार के ये चरण चिन्ह भक्तों को मंगलदायक तथा सदा सहायक हैं। संतों की सहायता के लिए राज अधिराज भगवान श्री रामचंद्र ने अपने चरण कमलों में सुख देने वाले इन चिन्हों को धारण किया है। मन रूपी उन्मत्त हाथी किसी भी प्रकार वश में नहीं आता है, इसलिए भगवान जी ने अंकुश का चिन्ह धारण किया है। मनोजय के लिए अंकुश का ध्यान करना चाहिए। जड़ता रूपी जाड़ा भक्तों को दुख देता है, इसलिए वस्त्र चिन्ह धारण करके प्रभु ने उनका शोक दूर किया। भक्तजन ध्यान करके सुख प्राप्त होते हैं। इसी प्रकार पाप रूपी पहाड़ों को फोड़ने के लिए वज्र का चिन्ह और भक्ति रूपी नवनिधि जोड़ने के लिए कमल का चिन्ह धारण किया है। इनका ध्यान कीजिए। जब चिन्ह के धारण का कारण सुनिए। यह सर्व विद्या और सिद्धियों का दाता है। इससे सुमति, सुगति और सुख संपत्ति का निवास है। ध्यान करने वालों को इनकी प्राप्ति होती है। कलयुग की कुटिल गति देख करके भक्त लोग क्षण भर में ही भयभीत हो जाते हैं। विशेष करके उनको निर्भयता का विश्वास दिलाने के लिए भगवान जी ने अपने चरणों में ध्वजा का चिन्ह धारण किया है। चतुर भक्तजन यदि हृदय के नेत्र गोपद चिन्ह में लगाएँ तो अपार भाव सागर गाय के खुर के समान छोटा सहसा पार करने योग्य हो जाता है और सभी संसारिक कष्ट मिट जाते हैं। माया का कपट, माया की कुचाल और माया के संपूर्ण बल को जीतने के लिए प्रभु ने शंख चिन्ह धारण किया है। इनका ध्यान करके भक्तों ने सहज ही माया को जीत लिया।
भगवान जी ने काम रूपी निशाचर को मारने के लिए अपने चरण में चक्र चिन्ह धारण किया है। ध्यान करने वाले ये मंगल और कल्याण के लिए स्वस्तिक रेखा धारण की, ऐसा मानिए। अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष चारों फलों का फल, जम्बू फल मंगल करने वाला और अनेक प्रकार की कामनाओं को पूर्ण करने वाला, इसका नित्य ध्यान कीजिए। अमृत का कलश और अमृत का कुंड, ये चिन्ह इसलिए धारण किए कि ध्याता के हृदय में भक्ति रस भरे। ध्यान नेत्र के कटोरे से पी करके सदा अमर रहे। भक्तजन मन में ध्यान करें। अर्धचंद्र के धारण का कारण ये जानिए कि वह ध्यान करने वाले के तीनों तापों को नष्ट करे और भक्ति को बढ़ावे। कामादि विषय रूपी सांप शरीर रूपी बांबी में बसते हैं। वे भक्तों को ना डसें, इसलिए ये उपाय किया है कि अष्टकोण, षटकोण और त्रिकोण यंत्र चिन्हों को धारण किया। ऐसा जान करके जिस जिसने हृदय में इसका ध्यान किया, वह विषय रूपी सर से बचे और जीवित रहे, अर्थात उनका निरंतर भगवान जी में प्रेम बना रहा। भगवान श्री रामचंद्र जी ने अपने चरण कमल में मीन और बिंदु चिन्हों को वशीकरण यंत्र बना करके धारण किया। इसी से बहुत से भक्तों के मन हरे जाते हैं। संसार रूप सागर अपार है, जिसका कोई पार नहीं पा सकता, इसलिए वो ध्रुव रेखा धारण करके पुल बांध दिया। ध्यान करने वाले सहज में ही संसार सागर पार कर जाते हैं। श्री राघवेंद्र सरकार ने अपने श्री चरणों में इंद्र धनुष का चिन्ह धारण करके ध्यान करने वाले भक्तों का दुख दूर किया है और रावण आदि अहंकारियों के अहंकार का भी धनुष से ही नाश किया, सो प्रसिद्ध है। पुरुष विशेष चिन्ह अपने पद कमल में बसाया, उसका कारण सुनिए और श्याम सुंदर को प्राप्त करने की अभिलाषा कीजिए। उनका कथन है कि हमारा भक्त यदि सरल मन वाला, सत्य, सरल वचन वाला और शुद्ध सरल कर्म वाला हो तो इसी पुरुष चिन्ह के समान मैं चरण शरण में रखूंगा। जो जन बुद्धिमान हो, रूप संपत्ति के रसिक हों, ये पूर्ण वर्णित इन श्री चरण चिन्हों का हृदय में ध्यान करके मुख से भगवान जी के नामों का उच्चारण करते रहें। भक्तमाल में द्वादश प्रधान भक्त में तीसरे शंकर जी, श्री शंकर जी। द्वादश परम भक्तों में श्री शिव जी का प्रमुख स्थान है। भगवान के स्वभाव, प्रभाव, गुण, शील, महात्म्य आदि के जानने वालों में भी शिव जी अग्रगण्य हैं। भगवान जी के नाम के प्रभाव को जैसा श्री शिव जी जानते हैं, वैसा कोई जानने वाला नहीं है। यथा नाम प्रभाव जान शिवनी को, कालकूट फलो दिन ही अमिको। भगवान नीलकंठ शिव जी का हलाहल पान इस बात का साक्षी है। अमृत के लोभ से समुद्र मंथन किए जाने पर सर्वप्रथम कालकूट महाविष निकला, जो सब लोगों को असहाय हो उठा। देवता और दैत्य तक उसकी झार से झुलसने लगे। तब भगवान जी का संकेत पा करके सबके सब मृत्युंजय श्री शिव जी की शरण में गए और जाकर के उन्होंने उनकी स्तुति की। करुणावर नाले भगवान शंकर इनका दुख देख करके सती जी से बोले, देवी, प्रजा एवं प्रजापति महान संकट में पड़े हैं। इनके प्राणों की रक्षा करना हमारा कर्तव्य है, अतः मैं इस विष को पी लूँगा, जिससे इन सब का कल्याण हो। भवानी ने इस इच्छा का अनुमोदन किया। जगत जननी जो ठहरी तथा उन्हें विश्वनाथ का प्रभाव भी सर्वथा ज्ञात था। फिर तो श्री शिव जी ने ये कहकर कि श्री राम नाम समस्त मंत्रों का बीज है, मेरा जीवन है तथा मेरे हृदय में प्रविष्ट होकर स्थित है। फिर तो चाहे हलाहल पान करना हो, चाहे प्रणालिक पान करना हो, चाहे मृत्यु के मुख में ही क्यों ना प्रवेश करना हो, भय ही किस बात का। हलाहल विष भी पान कर लिया। और आश्चर्य की बात यह है कि खायो कालकूट भयो अजर अमर तनु। हलाहल पान के प्रसंग से श्री शिव जी की निष्ठा तथा जीवों पर दया का भाव प्रकाश में आता है। श्री तुलसीदास जी कहते हैं, जरत सकल सुर वृंद विषम, गरल जही पान किया, तही न बजही मन मंद को, कृपाल शंकर सारी। श्री शिव जी स्वयं निरंतर राम नाम जपते रहते हैं। यथा तुम पुनि राम राम दिन राती, सादर जब हूँ अनंग आराथी। संतत जपत शंभु अविनाशी।
शिव भगवान ज्ञान गुण राशि तथा अपनी अत्यंत प्रिय काशीपुरी में मरने वाले प्रत्येक प्राणी को मृत्यु क्षण में श्री राम नाम का उपदेश दे करके उसे मुक्त कर दिया करते हैं। मैं आपके नाम के गुणों से कृतार्थ होकर के काशी में भवानी सहित निवास करता हूँ और मरणासन प्राणियों की मुक्ति के लिए उनके कान में आपका मंत्र राम नाम का उपदेश करता हूँ। श्री राम जी के साथ श्री शिव जी का संबंध त्रिविध है। यथा सेवक स्वामी सखा नित्य पी के, अर्थात श्री शिव जी श्री सीतापति रामचंद्र जी के सेवक भी हैं, सखा भी हैं और स्वामी भी हैं। इस भाव का प्रकाश उस समय होता है जब श्री रामचंद्र जी ने सेतु बंधन के समय शिवलिंग की स्थापना की और उनका नाम रामेश्वर रखा। नामकरण होने के पश्चात परस्पर रामेश्वर शब्द के अर्थ पर विचार होने लगा। सर्वप्रथम श्री राम जी ने इसमें तत्पुरुष समास बताते हुए अर्थ किया, रामस्य ईश्वरा, अर्थात राम के ईश्वर। इस पर श्री शिव जी बोले, भगवान यहाँ बहुव्रीहि समास है, अर्थात इसका अर्थ रामा ईश्वरो यस्य असरामेश्वरा, राम ईश्वर हैं जिनके वह रामेश्वरम। इस भांति है। ब्रह्मा आदि देवता हाथ जोड़ करके बोले कि महाराज इसमें कर्म धार्य समाप्त है, अर्थात रामश्चासो ईश्वर अथवा यो रामा स ईश्वर, जो राम वही ईश्वर, ऐसा अर्थ है। इस आख्यायिका से तीनों भाव स्पष्ट हैं। रामेश्वर शब्द में बहुव्रीहि समास से शिव जी का सेवक भाव, तत्पुरुष से स्वामी भाव तथा कर्म धारे से संख्य भाव पाया जाता है। ऐसे अद्भुत भक्त हैं श्री शिव जी। श्री भक्तमाल जी के टीकाकार श्री प्रिया दास जी श्री शिव जी के भागवत भागवत निष्ठा के संबंध में लिखते हैं। प्रसिद्ध बारह भक्त राजाओं की सुख देने वाली कथाएँ श्रीमद् भागवत आदि पुराणों में अनेक प्रकार से गाई गई हैं।
द्वादश प्रसिद्ध भक्त राज कथा भागवत अति सुखदाई नाना विधि करी गाए हैं। शिवजी की बात एक बगधा न जाने कोई, सुनी रस साने ही भाव उलझाए हैं। परंतु शिवजी की एक बात को प्राय लोग नहीं जानते। उस सुंदर कथा को सुन करके हृदय भक्ति रस से मग्न हो जाता है। ऐसे सुंदर भाव में शंकर जी ने अपने मन को उलझा रखा है। सीता के वियोग से वन में श्री रामचंद्र जी को व्याकुल देख करके सती जी ने भाव परिणीत शंकर जी से कहा, ये कैसे सर्वज्ञ ईश्वर हैं? ये इनका नवीन कौतुक देखिए कि सीता जी के वियोग में अति दुखी हो रहे हैं। तब शंकर जी ने खूब समझाया कि ये तो प्रभु की नर लीला है, परंतु सती जी की समझ में नहीं आया। मना करने पर भी परीक्षा लेने के लिए उन्होंने सीता जी का सही रूप बना लिया। सीता जी का रूप और वेशभूषा सीता जी के समान था, उसमें थोड़ा भी अंतर नहीं था। श्री राम जी ने उसे देखा, पर उनके मन में नाम मात्र भी ये बात नहीं आई कि ये सीता जी हैं। उनको सती ही माना। तब सती जी ने ये बात आकर के शंकर जी को सुना दी। शंकर जी ने अति दुख पा करके सती जी को अनेक प्रकार से समझाया कि तुमने इष्ट देवी श्री सीता जी का रूप धारण किया, इसलिए तुम्हारे इस शरीर में अब मेरा पत्नी भाव नहीं रहा। ये सुनकर के सती जी को बड़ा शोक हुआ और उनकी बुद्धि भ्रमित हो गई। सती जी ने वह शरीर त्याग दिया। पुनः हिमालय के घर में जन्म लेकर के वे शंकर जी को प्राप्त कर सके। शिवजी श्री राम जी की भक्ति भावना में इस प्रकार मगन रहते हैं कि इतिहास पुराणों में उनकी कथा जगमगा रही है। प्रियादास जी कहते हैं कि मुझे शिवजी अत्यंत प्यारे लगे, इसलिए रीझ कर मैंने इस कथा का गान किया है। एक बार भगवान शंकर देवी पार्वती के साथ पृथ्वी पर विचर रहे थे। मार्ग में उजड़े ग्रामों के दो टीले दिखाई पड़े। शंकर जी ने नंदी से उतर करके दोनों को प्रणाम किया, क्योंकि भक्ति आपको अत्यंत प्यारी है। पार्वती जी ने पूछा, भगवान आपने किसको प्रणाम किया? ये कोई देवता या मुनि दिखाई नहीं पड़ते।
तब शिव जी ने उत्तर दिया कि पहले टीले पर दस हज़ार वर्ष पूर्व एक प्रेमी भक्त निवास करते थे और ये जो दूसरा टीला है, इस पर दस हज़ार वर्ष बाद एक भक्त निवास करेंगे। इसी से ये दोनों स्थान वंदनीय हैं। भक्तों का ऐसा प्रताप सुनकर के पार्वती जी के हृदय में भक्तों के प्रति अधिक अनुराग बढ़ गया। उसका ऐसा गहरा रंग चढ़ा कि जिसका वर्णन नहीं किया जा सकता। श्री भक्तमाल में द्वादश प्रधान भगत। श्री ब्रह्मा जी, श्री नारद जी, श्री शंकर जी, श्री सनकादिक, श्री कपिल देव जी महाराज, श्री मनु जी, श्री प्रहलाद जी, श्री जनक जी, श्री भीष्म पितामह जी, श्री बलि जी, महामुनि श्री शुकदेव जी और श्री धर्मराज जी। ये बारह भगवान जी के अंतरंग सेवक हैं, जो इनके यश को सुने और गाए। उन सभी श्रोता और वक्ताओं का आदि से अंत तक सरदा मंगल हो। अजामिल के प्रसंग में धर्मराज का ये परम श्रेष्ठ निर्णय जानिए कि इन्हीं की कृपा से और दूसरे भक्त भक्ति के रहस्यों को समझते हैं। ये द्वादश प्रधान भक्त हैं। पहले हैं ब्रह्मा जी। द्वादश प्रधान महाभागवतों में श्री ब्रह्मा जी अग्रगण्य हैं। श्रीमद् भागवत जी में भी यमराज जी ने अपने दूतों से परम भक्तों का वर्णन करते हुए श्री ब्रह्मा जी की गणना सर्वप्रथम की है। भगवान जी के द्वारा निर्मित भागवत धर्म परम शुद्ध और अत्यंत गोपनीय है। उसे जानना बहुत ही कठिन है। जो उसे जान लेता है, वह भगवत स्वरूप को प्राप्त कर लेता है। दूतो, भागवत धर्म का रहस्य हम बारह व्यक्ति ही जानते हैं। ब्रह्मा जी, देवऋषि नारद जी, भगवान शंकर, सनत कुमार जी, कपिल जी, संभव मनु जी, प्रहलाद जी, जनक जी, भीष्म पितामह जी, बलि जी, सुखदेव जी और मैं धर्मराज। सृष्टि के पूर्व ये संपूर्ण विश्व प्रलय अर्णव के जल में डूबा हुआ था। उस समय एकमात्र श्री नारायण देव शेषशैया पर पड़े हुए थे।
सृष्टि काल आने पर भगवान नारायण की नाभि से एक परम प्रकाश में कलम प्रकट, कमल प्रकट हुआ और उसी कमल से साक्षात वेद श्रुत मूर्ति श्री ब्रह्मा जी प्रकट हुए। उस कमल की कर्णिका में बैठे हुए ब्रह्मा जी को जब कोई लोक दिखाई नहीं दिया, तब वह आँखें फाड़ करके आकाश में चारों ओर गर्दन घुमा करके देखने लगे। इससे उनके चारों दिशाओं में चार मुख हो गए। आश्चर्यचकित श्री ब्रह्मा जी कौतूहलवश कमल के आधार का पता लगाने के लिए उस कमल की नाल के सूक्ष्म छिद्रों में होकर के उस जल में घुसे। परंतु दिव्य सहस्त्रों वर्षों तक प्रयत्न करने पर भी कुछ ही पता न मिलने पर अंत में विफल मनोरथ होकर वे पुनः कमल पर लौट आए। तदंतर अव्यक्त वाणी के द्वारा तप करने की आज्ञा पा करके श्री ब्रह्मा जी एक सहस्त्र दिव्य वर्ष पर्यंत एकाग्र चित्त से कठिन तप करते रहे। उनकी तपस्या से प्रसन्न होकर के भगवान जी ने उन्हें अपने लोक का एवं अपना दर्शन कराया। सफल मनोरथ श्री ब्रह्मा जी ने भगवान जी की स्तुति की। भगवान जी ने उन्हें भागवत तत्व का चार श्लोकों में उपदेश दिया, जिसे चतुश्लोक की भागवत कहते हैं। उपदेश देकर के भगवान जी ने कहा, ब्रह्मा जी, आप अविचल समाधि के द्वारा मेरे इस सिद्धांत में पूर्ण निष्ठा कर लो। इससे तुम्हें कल्प कल्प में विविध प्रकार की सृष्टि रचना करते रहने पर भी कभी मोह नहीं होगा। फिर भगवान जी ने अपने संकल्प से ही ब्रह्मा जी के हृदय में संपूर्ण वेद ज्ञान का प्रकाश कर दिया। भगवान जी ने अपने संकल्प से ही ब्रह्मा जी को उस वेद ज्ञान का दान किए दिया, जिसके संबंध में बड़े बड़े विद्वान लोग भी मोहित हो जाते हैं। कालांतर में श्री नारद जी की सेवा से संतुष्ट होकर के श्री ब्रह्मा जी ने उनको चतुश्लोक की भागवत तत्व का उपदेश किया और देव ऋषि नारद जी ने वह तत्व ज्ञान भगवान वेद व्यास जी को सुनाया और श्री व्यास जी ने चार श्लोकों से ही अठारह हज़ार श्लोकों के रूप में श्रीमद् भागवत महापुराण की रचना करके उसे श्री शुकदेव जी को पढ़ाया। इस प्रकार श्रीमद् भागवत का लोक में विस्तार हुआ। भगवान के द्वारा प्राप्त उपदेश का निरंतर चिंतन करते रहने से तथा भगवत स्वरूप का ध्यान करते रहने से श्री ब्रह्मा जी का अपने मन, वाणी और इंद्रियों पर इतना अधिकार हो गया कि सदा सदा जगत प्रपंच में लगे रहने पर भी इनकी वृत्तियाँ स्वप्न में भी असत्य की ओर नहीं जाती हैं।
श्री ब्रह्मा जी के परम सौभाग्य का क्या कहना है, जो कि ये भगवान जी के समस्त अवतारों के दर्शन स्तवन करते हैं। कलप कलप प्रति प्रभु अवतार ही। इसके अनुसार ब्रह्मा जी के अधिकार काल में छत्तीस सौ बार भगवान जी के विविध अवतार होते हैं, क्योंकि एक कल्प ब्रह्मा जी का एक दिन होता है और सौ वर्ष की ब्रह्मा जी की आयु में छत्तीस सौ कल्प दिन के उतने ही रात्रि के भी होते हैं। साथ ही प्राय अधिकांश अवतार ब्रह्मा जी की प्रार्थना से होते हैं। भगवान जी के दूसरे प्रधान भक्त श्री नारद जी। प्रजापति ब्रह्मा जी की गोद से श्री नारद जी भी उत्पन्न हुए। जब ब्रह्मा जी ने उन्हें भी सृष्टि विस्तार की आज्ञा दी तो श्री नारद जी ने ये कहकर कि अमृत से भी अधिक प्रिय श्री कृष्ण सेवा छोड़ करके कौन मूर्ख विषय नामक विष का भक्षण आस्वादन करेगा। ब्रह्मा जी की आज्ञा का अन औचित्य दिखाया। श्री नारद जी की ये बात सुनकर के ब्रह्मा जी रोष से आग बबूला हो गए और नारद जी को शाप देते हुए बोले, नारद, मेरे शाप से तुम्हारे ज्ञान का लोप हो जाएगा। तुम पचास कामनियों के पति होगे। उस समय तुम्हारी उपबरहन नाम से प्रसिद्धि होगी, फिर मेरे ही शाप से दासी पुत्र बनोगे। पश्चात संत भगवंत कृपा से मेरे पुत्र रूप में प्रतिष्ठित हो जाओगे। ब्रह्मा जी के दिए हुए उस शाप के ही कारण नारद जी आगे चल करके उपबरहन नाम के गंधर्व हुए और चित्ररथ गंधर्व की पचास कन्याओं ने उन्हें पति रूप में वरण किया। एक बार वे पुष्कर क्षेत्र में श्री ब्रह्मा जी के स्थान पर गए और वहां श्री हरि का यशोगान करने लगे। वहीं रंभा अप्सरा को नृत्य करते देख करके काम मोहित होने से तेज गिरा, जिससे कुपित होकर के ब्रह्मा जी ने उन्हें शाप देते हुए कहा, तुम गंधर्व शरीर को त्याग करके शूद्र योनि को प्राप्त हो जाओ। शाप सुन करके उपबरहन ने तत्काल उस शरीर को योग क्रिया के द्वारा छोड़ दिया और कालांतर में द्रुमिल गोप की पत्नी कलावती के गर्भ से उत्पन्न होकर के दासी पुत्र कहलाए। द्रुमिल गोप के स्वर्ग सिधार जाने पर कलावती एक सदाचारी ब्राह्मण के घर सेवा कार्य करती हुई जीवन यापन करने लगी।
उस समय का अपना चरित्र बताते हुए नारद जी ने व्यास जी से कहा कि मैंने ब्राह्मण के घर चतुर्मस्य बिताने के लिए संतों में निवास किया। ब्राह्मण की आज्ञा से मैं माता समेत संतों की सेवा में लगा रहता था और पात्रों में लगी हुई उनकी जूठन दिन में एक बार खा लिया करता था, जिससे मेरे सब पाप दूर हो गए, हृदय शुद्ध हो गया। जैसा भजन पूजन वे लोग करते थे, उसे मेरी भी रुचि हो गई। चातुर्मास्य करते करके जाते हुए साधुओं ने मुझ शांत विनम्र बालक को भगवान जी के रूप ध्यान और नाम जप का उपदेश दिया। कुछ दिन बाद सायकाल में गाय दुहाकर लौटते समय सांप के काटने से माता की मृत्यु हो गई। तब मैं भगवान जी की कृपा का सहारा लेकर के उत्तर दिशा की ओर वन में चला गया। थक कर पीपल के नीचे बैठ करके ध्यान करते हुए मेरे हृदय में प्रभु प्रकट हो गए। मैं आनंद मग्न हो गया, परंतु वह झांकी तो विद्युत की भांति आई और चली गई। मैं पुनः दर्शन पाने के लिए व्याकुल हो गया। उस समय आकाशवाणी ने आश्वासन देते हुए बतलाया, अब मैं इस जन्म में तुम मुझे नहीं देख सकते। यह एक झांकी तो मैंने तुम्हें कृपा करके इसलिए दिखलाई कि इसके दर्शन में तुम्हारा चित्त मुझमें लग जाए। तब मैं दया में भगवान जी को प्रणाम करके उनका गुण गाते हुए पृथ्वी पर घूमने लगा। समय आने पर मेरा वह शरीर छूट गया। तब दूसरे कल्प में मैं ब्रह्मा जी का पुत्र हुआ। व्यास जी, अब तो जब मैं वीणा बजा करके प्रभु गुण गान करता हूँ तो बुलाए हुए की तरह भगवान मेरे चित्त में तुरंत प्रकट हो जाते हैं। नारद जी देव ऋषि हैं तथा वेदांत, योग, ज्योतिष, वैद्यक, संगीत तथा भक्ति के मुख्य आचार्य हैं। पृथ्वी पर भक्ति प्रचार का श्रेय आपको ही है। भक्ति देवी तथा ज्ञान वैराग्य का कष्ट दूर करते हुए वृंदावन में आपने प्रतिज्ञा की है कि हे भक्ति देवी, कलयुग के समान दूसरा युग नहीं है। अतः कलयुग में दूसरे धर्मों का तिरस्कार करके और भक्ति विषयक महोत्सव को आगे करके जन जन और घर घर में तुम्हारी स्थापना ना करूँ तो मैं हरिदास ना कहा। स्वयं भक्ति ने उनकी प्रशंसा करते हुए कहा है कि हे ब्रह्मपुत्र, तुम्हें नमस्कार है। तुम्हारे एक बार के उपदेश से प्रहलाद माया पर विजय तथा ध्रुव ने ध्रुव पद प्राप्त कर लिया।